ऑनलाइन गुरुकुलम में आपका स्वागत है। मुख्य परीक्षा में महत्वपूर्ण जो बिंदु होता है वो होता है उत्तर लेखन। सभी के एक चाहत होती है कि उनका जो उत्तर है वो दूसरों से अलग हो और उनके उत्तर की मार्किंग भी अच्छी हो, लेकिन आपको आपके उत्तर की मार्किंग कर, अच्छी करवाने के लिए कुछ ऐसे पॉइंट्स आपके उत्तर लेखन में डालने होंगे जो कि आपके उत्तर को दूसरों से अलग बनाएं और आपके उत्तर में वो ऑब्जेक्टिविटी, वो तथ्य शामिल हो जो परीक्षक आपके उत्तर में चाहता है। तो इसी को लेकर, इसी कड़ी में ऑनलाइन गुरुकुलम के प्लेटफॉर्म पर एक वीडियो आज हम लेकर आए हैं, जो वीडियो है अच्छा उत्तर कैसे लिखें, आपको किन-किन चीजों का ध्यान रखना चाहिए जिससे आपका उत्तर अच्छा बने। इसके पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, ऑनलाइन गुरुकुलम एक बहुत जल्द मेंस की टेस्ट सीरीज लेकर आने वाला है, जिसमें आपको मेंस के सारे पेपर, मेंस के सारे पेपर के साथ साथ उनके 3 मार्कर, 5 मार्कर, 11 मार्कर क्या-क्या संभावित होंगे पहली बार टेस्ट सीरीज में, ये भी आपको दिया जाएगा या और कहीं नहीं दिया जाता है। साथ ही साथ आपको मॉडल आंसर लाइव डिस्कशन किए जाएंगे, उसके साथ साथ आपको एक आंसर राइटिंग ग्रूमिंग प्रोग्राम भी चलाया जाएगा। ये मैंने आपको एक छोटी सी जानकारी दी। एक जानकारी मैं आपको और देना चाहूंगा कि सुबह 9 से 1 तक ऑनलाइन गुरुकुलम की लगातार live classes one day exam के लिए चल रही है, जिसमें विज्ञान, गणित, इंग्लिश जैसे और इतिहास जैसे सारे सब्जेक्ट्स पढ़ाए जा रहे हैं। तो आप उसको भी विशेष तौर पर फॉलो कीजिएगा, वो आपको सभी एग्जाम्स के लिए काम आएगी। आज मैं आपसे बात करूंगा अच्छा उत्तर कैसे लेंगे, किन किन बिंदुओं पर हमें ध्यान रखना है कि आपका उत्तर एक अच्छा बने। इसके पहले भी आपको पुछल्ले शब्द और प्रश्नों के प्रकार मेंस में इस पर अपने वीडियो आ चुके हैं, उनको जरूर देखिएगा। उसी कड़ी में एक अगला वीडियो मैं लेकर आया हूं जो है अच्छा उत्तर कैसे लिखें। देखिए, सबसे पहले मैं आपसे कुछ चीजें डिस्कस करना चाहूंगा। सफलता की जो गारंटी है वो आपका उत्तर लेखन ही है, क्योंकि आपके मेंस के और इंटरव्यू के नंबर मिलकर ही आपकी मेरिट लिस्ट बनती है। तो सफलता की जो आपकी गारंटी है वो आपका उत्तर लेखन है। जितने भी लोग सिलेक्ट हुए हैं, जो टॉपर्स होते हैं, आप देखिएगा कि उनके जो मार्कशीट है उनमें आपको उत्तर लेखन में ही आपको विशेष रूप से एक अलग देखने को मिलेगा कि उन्होंने कुछ अलग लिखा है, चाहे वो डेटा हो, रिपोर्ट्स हो, डायग्राम हो। तो ये सफलता की गारंटी आपका उत्तर लेखन ही है, जो ऑनलाइन गुरुकुलम आपको विशेष तौर पर करवाएगा। अगला है लेखनी का कितना योगदान होता है। यदि कुछ लोग पूछते हैं हैंड राइटिंग का कितना योगदान होता है, देखिए लेखनी जो होती है, हैंड राइटिंग को पठनी होना चाहिए, यानी कि रीडेबल हो तो भी चल जाएगी, रीडेबल होना आवश्यक है। वो पढ़ ही नहीं पाएगा तो क्या जांचेगा। आपको लाख नॉलेज हो, वो नहीं जानता आपको पर्सनली, आपका नाम एक्स वाई जेड हो, आपको सब आता, वो नहीं जानता कि एक्स वाई जेड कौन है। उसके लिए आपका विजिटिंग कार्ड आपकी कॉपी है जो वो चेक करेगा। अब वो पढ़ ही नहीं पाएगा तो किस प्रकार चेक करेगा, और वो आपको इतना दिमाग वहां पर लगा के पढ़ते भी नहीं है। आपको लेखनी पठनी रखनी होगी, आपको हैंड राइटिंग रीडेबल रखनी होगी। हाँ, अगर किसी की हैंड राइटिंग बहुत अच्छी है तो उसको एक दो नंबर एक्स्ट्रा मिलते ही फिसल जाते हैं परीक्षक के हाथ से, उसको अतिरिक्त प्रोत्साहन मिलेगा, वो आप मान के चलिए।
समय प्रबंधन की अब ज्यादा समस्या नहीं रही है। क्यों? क्योंकि अब वर्ड लिमिट कम हो चुकी है। पहले थ्री मार्कर थर्टी वर्ड्स का था, अब दस वर्ड्स का है। पहले सिक्स मार्कर हंड्रेड वर्ड्स का था, अब फाइव मार्कर हो गया है, फिफ्टी वर्ड्स का हो गया है। पहले फिफ्टीन मार्कर थ्री हंड्रेड वर्ड्स का था, अब वो इलेवन मार्कर बन गया है और दो सौ शब्दों का हो गया। तो सीधे शब्द सीमा काफी कम हो चुकी है। तो आप एक ब्लूप्रिंट भी माइंड में बना सकते हैं कि मुझे इस उत्तर में ये लिखना है, उसके बाद आप अपना उत्तर लेखन शुरू कर सकते हैं। तो आप समय प्रबंधन भी बहुत विशेष समस्या आपके लिए नहीं रही है। ये आपको मैंने बताया, मस्तिष्क में आप पहले से ही ब्लूप्रिंट बना लें कि आपको क्या लिखना है, उसी प्रकार से उसको आप लिखिए। दो तीन सेकंड का समय आप सोचने में लें, उसके बाद लिखें, यकीन मानिए आपका उत्तर बहुत अच्छा रहेगा। दी गई शब्द सीमा अधिकतम है, न्यूनतम नहीं। अब देखिए जो मैंने आपको बताई दस शब्द, पचास शब्द, दो सौ शब्द, ये अधिकतम शब्द सीमा है। जरूरी नहीं कि आपको इतनी लिखनी है। अगर आपका उत्तर एक सौ सत्तर शब्दों में ही खत्म हो गया तो कोई जरूरी नहीं कि दो सौ शब्दों का उसको खींचा जाए। तो ये शब्द सीमा अधिकतम दी है आपको, न्यूनतम नहीं है, याद रखिएगा। अनावश्यक चित्र व मानचित्र आपको नहीं बनाने हैं, जहां जरूरत हो वहीं बनाएं। डेटा केस यानी सुप्रीम कोर्ट के बाद जैसे मेनका गांधी बनाम भारत संघ हो गया, केशवानंद भारती बनाम केरल हो गया, मिनर्वा मिल हो गया, कारण कथन केस डाल सकते हैं। अनावश्यक न डालें, जहां आवश्यक हो वहीं डालें और उनको अंडरलाइन जरूर करिए। भावुकता में आकर विस्तार ना दे, पूछा गया विवरण ही दे। भावुकता में आकर क्या होता है कि आपको जो प्रश्न का उत्तर ज्यादा अच्छे से आता है ना, आप उसको बहुत अच्छे से लिखने लग जाते हो और जो बात पूछी गई है वो नहीं लिखते हैं और पूरा ज्ञान वहीं पर आप उतार आते हैं। तो वहां पर आपका प्रश्न का उत्तर बिगड़ भी जाता है और शब्द सीमा भी ज्यादा हो जाती है, आगे वाले प्रश्न के लिए भी समय कम पड़ जाता है। तो आपको इस प्रकार भावुकता में नहीं बहना है, मौलिकता के आधार पर उत्तर लिखना है। सन डेटा गलत हो तो रिपोर्ट तो आपको ना लिखना है। यदि कोई सन आपको याद नहीं आ रहा है, कोई रिपोर्ट में आपको याद नहीं आ रही है, सॉरी कोई डेटा आपको याद नहीं आ रहा है परसेंटेज का, तो गलत ना लिखें, लगभग करके लिख दें, गलत ना लिखें। रिपोर्ट्स आप आसपास लिख सकते हो। यूएनओ की इतनी रिपोर्ट आती है कि आप कुछ भी लिख दो कि यूएनओ की रिपोर्ट में महिलाओं की संख्या, महिलाओं की मीटू वाला जो एक मूवमेंट हुआ था वो, या महिलाओं की ऑफिस में कार्य कार्य क्षमता कैसी है, महिलाओं के ऑफिस में कितनी प्रतिशत भागीदारी है, तो आप उसमें रिपोर्ट में ऊपर नीचे कर सकते हो, उसमें इतना इशू नहीं है। लेकिन ऊपर नीचे करो तो पॉइंट में लिखना, 50.8, 57.9 ऐसे लिखना, डायरेक्ट एक, एक ही डेटा मत दीजिएगा। उदाहरण में एक दे देता हूं यहाँ पे, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति की अगर कोई कारण पूछता है पचास शब्दों में तो आपको कैसे लिखना है। हालांकि इसके लिए आप एक पहला वीडियो भी हम डाल चुके हैं प्रश्नों के प्रकार, उसको भी देख सकते हैं, लेकिन ये एक आपको मैं उदाहरण यहाँ पर भी दे रहा हूँ। अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के कारण यदि उसने पचास शब्द में पूछा गया है तो आपको आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, भौगोलिक, सांस्कृतिक सारे एक एक कारण लिखने हैं। कभी एक ही नहीं लिखना है कि आर्थिक के ही पांच लिख दिए, क्योंकि उसने सिर्फ कारण पूछे हैं, आर्थिक कारण नहीं पूछे, तो आपको सभी कारणों को एक एक लिखना पड़ेगा। ये आपकी ध्यान देने वाली बात थी। अगला, निबंध लेखन की मैं बात करूं, देखिए निबंध लेखन आपको सिर्फ हिंदी में लिखना है।
निबंध लेखन जो था वो आपको सिर्फ हिंदी में लिखना था। इंग्लिश मीडियम वाले भी निबंध लेखन हिंदी में ही लिखते हैं, याद रखिएगा। हिंदी का पेपर तो उनको हिंदी में देना ही है, निबंध भी इंग्लिश मीडियम वाले हिंदी में लिखते हैं, तो इंग्लिश मीडियम वाले याद रखिएगा, हिंदी अपनी सुधार लीजिएगा, ठीक है। एक बात और मैं आपको बता दूं कि क्या होता है कि जब आप हिंदी का सॉरी निबंध का जब पेपर देने जाएंगे, स्पेशली इंग्लिश मीडियम वाले, तो वहां पे आता है कि आपका माध्यम क्या है, यानी कि मीडियम क्या है, आपका मीडियम क्या है। तो आपको हिंदी लिखना है क्योंकि ये वाला पेपर आप हिंदी में देंगे। इंग्लिश मीडियम वाले भी यहाँ पे मीडियम हिंदी लिखेंगे क्योंकि ये वाला पेपर आप हिंदी में दे रहे हो और हिंदी वाला भी हिंदी में दे रहे हो, तो वहां आपको मीडियम हिंदी लिखना है, इंग्लिश नहीं लिखना है। याद रखिएगा इस चीज को। पहले चार पेपर में आप इंग्लिश लिख सकते हो, इस बार बहुत से लोगों ने ये गलती की थी। देखिए निबंध लेखन में आपको क्या ध्यान रखना है, ध्यानपूर्वक सभी टॉपिक पढ़ें ताकि आप अपनी क्षमता के अनुसार विषय का चुनाव कर सकें। जितना भी टॉपिक है आपको सभी टॉपिक को ध्यानपूर्वक पढ़ना है। निबंध एक एक हजार शब्दों में लिखना है, एक पांच सौ शब्दों में लिखना है, बाकी तो फिर प्रारूप लेखन आ जाएगा। मैं निबंध की बात कर रहा हूं। सभी टॉपिक को ध्यानपूर्वक पढ़ें और फिर ध्यानपूर्वक पढ़ते हुए ही एक अपने विशेष विषय का चयन करें जिस पर आपको निबंध लिखना है। उसके बाद अगला, विषय के चुनाव के समय एकदम साधारण विषय को चुनने से बचें। बेरोजगारी, गरीबी, एकदम ऐसा साधारण विषय चुनने से बचें। उसमें सभी लिखते हैं, इतना कुछ लिख चुके हैं कि वो फिर आया गया निबंध हो जाता है। नहीं आ रहा है तो फिर बात ही अलग है, फिर तो लिखना ही है, लेकिन ऐसा कोई एकदम साधारण विषय चुनने से बचें। लेखन शैली सहज व सरल हो, लेखन शैली एकदम क्लिष्ट नहीं हो, सहज व सरल हो। लयबद्धता व क्रम न टूटे, इसका विशेष ध्यान रखें, विशेष विशेष ध्यान रखें। अब आपको कैसे कि भाषा सहज व सरल हो, जैसे ट्रेन को आप रेल लिख सकते हो, ट्रेन लिख सकते हो, लेकिन लोहपथगामिनी नहीं लिखोगे आप, ठीक है। कंप्यूटर को आप कंप्यूटर लिख सकते हो, संगणक नहीं लिखोगे आप, लिख सकते हो, लेकिन ऐसी क्लिष्ट भाषा से बचें, सहज व सरल भाषा का प्रयोग करें। लयबद्धता नहीं टूटे। आप बात कर रहे हो फॉर एग्जाम्पल भारत में बेरोजगारी की, बेरोजगारी की बात करते करते हो, देखिए छोटे छोटे आपको पैराग्राफ लिखने हैं निबंध में। आप बेरोजगारी की बात कर रहे हो, छोटे छोटे पैराग्राफ की बात कर रहे हो, सडनली आप गरीबी पे आ गए। तो भाई बात आप बेरोजगारी की कर रहे थे लेकिन गरीबी पे आ गए। माना कि बेरोजगारी से ही गरीबी आई, लेकिन थोड़ा सा स्टेप बाय स्टेप आपको चलना पड़ेगा, तो क्रम नहीं टूटना चाहिए। निबंध से संबंधित कथन जरूर लिखें, कथन से निबंध प्रारंभ भी किया जा सकता है। फॉर एग्जाम्पल निबंध अगर आया भारतीय संस्कृति पर, वासुधैव कुटुंब भारतीय संस्कृति का एक आदर्श वाक्य माना जाता है, तो, तो आप कथन को शुरू कर सकते हैं, मतलब कथन से भी निबंध शुरू कर सकते हैं। और यदि आप कथन बीच में डाल रहे हैं तो भी आप एक लाइन ऊपर की छोड़ें, एक लाइन नीचे की छोड़ें, बीच में कथन लिखें इन्वर्टेड कॉमा में, ताकि वो अलग से दिखे कि इन्होंने कथन लिखा है। तो कथन जरूर डालें, शुरुआत भी कर सकते हैं आप कथन से।
अगला है रिपोर्ट, डेटा, केस, ये रेखांकित कर दें अगर आप निबंध में डाल रहे हो तो उसको अंडरलाइन करें। अगला है न्यूज़पेपर व मैगजीन में आने वाले पुरस्कृत निबंध जरूर देखें। न्यूज़पेपर और मैगजीन में कई बार निबंध प्रतियोगिताएं चलती हैं, उसमें किसी विषय पर जो निबंध लिखे जाते हैं उनमें प्रत्येक निबंध में एक पुरस्कार भी दिया जाता है। तो पुरस्कृत निबंध कौन सा है इसको जरूर देखेंगे आप कि पुरस्कृत निबंध कौन सा है। जब भी आप पुरस्कृत निबंध देख लेंगे तो वहां पर आपको एक आइडिया लग जाएगा कि क्या शुरुआत करी और किस प्रकार से निबंध लिखा गया है। तो वो जो पुरस्कृत निबंध है ना, वो बहुत विशेष तौर पर बहुत जो अनुभवी शिक्षक होते हैं वो चेक करते हैं। तो ये आपको सीधा सीधा यहाँ पर निबंध भी मिल सकता है किसी विषय पर और सीधा सीधा फायदा भी मिल जाएगा। प्रमुख व प्रचलित मुद्दों पर कथन निकाल कर रखें, जैसे बेरोजगारी हो गई, गरीबी हो गई, पर्यटन हो गया, आपदा हो गई, जनसंख्या हो गई और महिला सशक्तिकरण हो गया, स्वच्छ भारत हो गया, आत्मनिर्भर भारत हो गया। ऐसे जो कॉमन हॉट टॉपिक है ना, उन पर अपने कथन पहले से ही निकाल के रखें और याद करके रखें। अंग्रेजी के अधिक शब्दों से बचें, अंग्रेजी के बहुत अधिक शब्द प्रयोग न करें निबंध में, क्योंकि हिंदी में लिख रहे हैं आप। अधिक रेखांकित करने से भी बचें, मतलब अधिक अंडरलाइन से भी बचें। अगला है निबंध के प्रत्येक पक्ष पर प्रकाश डालें, आर्थिक, सामाजिक, राजनीतिक, भौगोलिक, सांस्कृतिक, नैतिक, सभी पक्षों पर आपको बराबर प्रकाश डालना है, एक ही पक्ष पर नहीं लिखना है। अगला कथन यदि निबंध के बीच में लिख रहे हैं तो ऊपर नीचे की एक एक लाइन छोड़े ताकि स्पष्ट रूप से कथन दिखे। मैंने आपको बताया, फॉर एग्जाम्पल आप लिख रहे हो एक साहित्य और समाज की बात कर रहे हो आप, निबंध आता है तो आप साहित्य समाज में अगर कोई कथन दिया जाए कि साहित्य समाज का दर्पण है और साहित्य किसी समाज में कैसा साहित्य लिखा जाता है इसी आधार पर समाज का मूल्यांकन होता है, ये एक कथन है किसी का, तो आपने ऊपर की एक लाइन छोड़ी, नीचे की एक लाइन छोड़ी, बीच में इन्वर्टेड कॉमा में ये कथन लिखा तो अलग ही उसको दिख जाएगा कि आपने कथन लिखा है। कथन इस प्रकार लिखें। अगला, प्रत्येक पक्ष एक नए पैराग्राफ से लिखें जो ज्यादा बड़ा ना हो। मैंने आपको बताया कि आप फॉर एग्जांपल बेरोजगारी की बात कर रहे हैं, बेरोजगारी क्या है, किस प्रकार चलती है, यहाँ अगर खत्म हो गया छोटा पैराग्राफ तो अगली लाइन दूसरे पैराग्राफ, फिर दूसरा पैराग्राफ, एक बात छोटी छोटी तरीके से कहें और अलग अलग पैराग्राफ से कहने शुरू करें। इस प्रकार आपको निबंध कहता है। ठीक है, उसके बाद अगर मैं बात करूं तो निबंध के विषय का चुनाव कैसे करें, निबंध के विषय का चुनाव कैसे करें। विषय का चुनाव सावधानी पूर्वक करें क्योंकि सिर्फ तथ्य की जानकारी ही काफी नहीं होती। ठीक है, निबंध का चुनाव, विषय का चुनाव सावधानी पूर्वक करें क्योंकि अगर आपको सिर्फ कुछ तथ्य पता है तो आप निबंध नहीं लिख पाएंगे, बीच में जाके आप अटक जाएंगे, अर्थ का अनर्थ हो जाएगा, नंबर नहीं मिल पाएंगे। कुछ लोग निबंध में भी फेल हो जाते हैं, फोर्टी परसेंट नंबर नहीं आ पाते। बल्कि उसके प्रत्येक पक्ष पर समसामयिक दृष्टि से प्रकाश डालना होगा आपको और समसामयिक दृष्टि से भी लिखना होगा। इसलिए निबंध का जब भी आप विषय का चुनाव करें तो सोच समझ कर करें क्योंकि आपको सभी दृष्टि पर प्रकाश डालना होगा। अगला है, पहले ही मस्तिष्क में फॉर्मेट का ब्लूप्रिंट तैयार कर लें कि आपको क्या लिखना है, कहां से शुरुआत करनी, कौन कौन से कथन डालना है, किस किस पैराग्राफ में क्या क्या पॉइंट देना है।
कहाँ क्या लिखना है, चाहे तो पीछे रफ कार्य भी कर सकते हैं, फॉर्मेट बना सकते हैं रफ में, फिर निबंध लिख के उसको मिटा सकते हैं, आप ये भी कर सकते हैं। तो फॉर्मेट पहले ही तैयार कर ली ताकि बीच में आपको सोचना ना पड़े। पहले भूमिका लिखें, फिर मुख्य विषय लिखें, फिर विभिन्न आयाम लिखें, पक्ष विपक्ष, फिर निष्कर्ष। ये एक आदर्श निबंध की क्वालिटी है, इस प्रकार से आपको लिखना है। लेकिन एक याद रखिएगा, निष्कर्ष, प्रस्तावना, उपसंहार, ऐसी आपको हेडिंग नहीं देनी है निबंध में। अब आप स्कूल और कॉलेज का निबंध नहीं लिख रहे हैं। प्रस्तावना में कथन या समसामयिकी के मुद्दों में शुरुआत करें। जब आप निबंध की शुरुआत करें तो प्रस्तावना से करें, जो प्रस्तावना में किसी कथन से करें, कोई कथन किसी फेमस व्यक्ति का हो, कोई दोहा हो, कोई शायरी हो, उससे करें जो फिट बैठती हो, या फिर कोई समसामयिकी मुद्दा चल रहा हो तो उससे करें। अब जैसे अस्पृश्यता पर निबंध आएगा तो आप ब्लैक लाइव्स मैटर से शुरू कर सकते हैं, तो इस प्रकार आप कर सकते हैं। नियमित रूप से अखबार और पत्रिकाओं के निबंध व संपादकीय पेज का अध्ययन करें, जिससे आपकी शब्दशैली में काफी सुधार होगा। नियमित रूप से अखबार और पत्रिका जो हैं उनकी निबंध जो आते हैं, मैगजीन में जो निबंध आते हैं और जो संपादकीय पेज होता है उसका नियमित रूप से आपको अध्ययन करना होगा। विस्तार में सभी आयाम जैसे पक्ष विपक्ष लिखे, जब निबंध को आप विस्तार दे रहे हैं तो उसके पक्ष विपक्ष दोनों लिखें, एक तरफा मत जाने दीजिएगा, नहीं तो मार्किंग सही नहीं होगी, आपकी एक मेंटेलिटी वहां चली जाएगी। निष्कर्ष में सुझाव दे सकते हैं आप। जब निबंध का निष्कर्ष लें तो पहले तो हेडलाइन नहीं लिखना है, निष्कर्ष, निष्कर्ष को पता है कि आप निष्कर्ष दे रहे हो, हेडलाइन मत लिखिए अलग से। सुझाव दे सकते हैं आप अपना, सुझाव के बाद आगे की राह भी बता सकते हैं, लेकिन ये सभी सकारात्मक होना चाहिए सुझाव के बाद। उसके बाद है समस्या पर निबंध यदि आता है तो आपका निष्कर्ष समाधान रूपी ही होना चाहिए। यदि किसी समस्या पर आ गया, बेरोजगारी पर, गरीबी पर, जनसंख्या विस्फोट पर, तो आपका जो निष्कर्ष है वो सदैव समाधान रूपी होगा, आप उसका समाधान ही देंगे, इसके अलावा आप कुछ भी नहीं लिखेंगे। तो ये था आपका कि प्रश्नों के प्रकार के बाद का अगला वीडियो कि अच्छा उत्तर और अच्छा निबंध लेखन जो है वो कैसे लिखें। इन चीज़ों को यदि आप फॉलो करेंगे तो यकीन मानिए आप ऑनलाइन गुरुकुलम पर या किसी भी कोचिंग संस्थान में यदि आप टेस्ट देंगे या आप सीधे लोक सेवा आयोग की मुख्य परीक्षा में यदि आप शामिल होंगे तो आपके उत्तर का लेवल एक अलग ही रहेगा। आप जब खुद की कॉपी चेक करेंगे, आप अपने पुराने उत्तर और इन बिंदुओं को फॉलो करने के बाद अपने उत्तर देख लीजिएगा, आपको अंतर साफ पता चल जाएगा। और बाकी की जो चीज़ें हैं वो आपको ऑनलाइन गुरुकुलम के इस प्लेटफॉर्म पर करंट अफेयर से संबंधित, मेंस में करंट अफेयर्स कैसे जोड़ें ये कहीं नहीं मिलेगा, इस पर भी संबंधित कुछ वीडियो आएंगे। वीडियो में हम आपको मेंस के सारे छः पेपर का सिलेबस को डिकोड करके भी बताएंगे। तत्पश्चात टेस्ट सीरीज शुरू होगी जिसमें आपको सीधे मॉडल आंसर और संभावित प्रश्नों का तथ्यसार भी दिया जाएगा, जो कि अपने आप में ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के क्षेत्र में एक अनूठा प्रयोग है। तो आप लोग ऑनलाइन गुरुकुलम पर बने रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन दबा दीजिएगा ताकि इस प्रकार के महत्वपूर्ण वीडियो आपसे बिल्कुल भी मिस ना हो। ऑनलाइन गुरुकुलम के साथ बने रहिए इस प्रकार की वीडियो के लिए। धन्यवाद।